हलो दोस्तों मैं आज इसको मारा के हैं हुने इंट्रेस्टिम वीडियो के साथ तो दोस्तों इस वीडियो में इस वीडियो में हमारे पास एक जो है जार है यहां देख सकते हैं हमारे पास एक जार है जो कि मैं अंदर से दिखाने कोशिद कर रहा हूं एक जार है इसके अंदर हम ब्लेकेट्स जलेंगे यहां देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारे ब्लेकेट्स एक भी आइपी दो भी आइपी हैं और बहुत सारे ब्लेकेट्स हैं और हम इसको जलाएंगे और देखेंगे क्या जिस तरह जो पहले का वीडियो में मटका और जो क्या था वो मटका और एक क तो मिलते हैं विडियो में चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो पहले हम एक और का संख्या उसको बढ़ाते जाएंगे और देखाइंगे कितना इसको पहाड़ सकता है तो दोस्तो बारिया वांग करने की और एक बम से प्राय करते देखते क्या होता है हम अपना एक्सपेरिमेंट बहुत हिसावधानी से करते हैं आप ऐसा कुछ भी घर में करने की कोशिस मत किजिएगा कि अब कि अब कि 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 क क कि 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 तो दोस्तों हमने देखा कि जो डबा है वो पूरी तरीके से फट गया हमको लगा कि सायद जिस तरह यह जब डबा मजबूत था तो एक वह में नहीं फटेगा लेकिन यह तो एक ही वह में खतम हो गया यहां देख सकते हैं हमारा जो टुकड़ा है कुछ इस पर कर से आया है तो यहां जो हमारा पहला पार है यह पीछे का पाठ वह तूटके आ गया था और दूसरा पाठ देखते हैं कि दर है और बड़ा पाठ तो यहां पर है यहां देख सकते हैं कि मुझे लगा कि सायद एक बम इसको कुछ नहीं बिगर पाए लेकिन एक ही बम ने इसका तो पूरा हाल बेहाल कर दिया यहां द हम को लगाता कि यह एक बम को सहलं कर पास यहागा लेकिन एक वां यह अन्यें इसको बड़ात कर दिया तो आप समझ सकते हैं यह पेसे बढ़िया तो विलेक है क्यांकि देख सकते हैं जो एक ही ब्लेकेट ने इस नाम जबूत जो डबा धा जार था उसको पूरी तरीके से छोड़ के रख दिया और जो पाठ वह पूर्ठ किथर गया है मुझे तो ही पाट मिला लेकिन और पाठ और पाठ पता नहीं कहा कहा गये हैं तो सायद वो पार्ट्स नहीं मिलेंगे कोई दिकत नहीं है अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू किजिएगा तो दोस्तों आप इसा कुछ भी घर में करने को सिस्मत किजिएगा मिलते हैं अपने इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक